हाय गाइस, जैसा कि आपको मालूम है इस बार कोरोना संक्रमण की वजह से स्कूलें लगातार बंद रही हैं और इसी वजह से माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने आपके सिलेबस में, टेंथ क्लास के सिलेबस में भी 40% पार्ट कम कर दिया है और अब हमें 60% पार्ट ही हमारे सिलेबस का पढ़ना है और उसी के हिसाब से हमें एग्ज़ाम देना है और उन्हीं चैप्टर्स की हमें तैयारी करनी है जो हमारे संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार RECEIVEDSYLLABUS के मुताबिक रखे गए हैं। अब इसमें हम देखते हैं कि जो आपका पेपर होगा उसमें सबसे पहले हम Hindi के बारे में डिस्कस करते हैं। Hindi का जो आपका पेपर होगा वो सवा तीन घंटे का होगा और 80 मार्क्स का होगा। सत्रांक 20 मार्क्स के जाएंगे, इस तरह से पूरे 100 मार्क्स हो जाएंगे। अब 80 मार्क्स में से किस तरह से पेपर आने वाला है, तो सबसे पहले हम देखते हैं अपठित बोध जो है वो 6 अंक का होगा और उसके बाद रचना वाला पार्ट 12 नंबर का होगा। इसके बाद व्यवहारिक व्याकरण 14 नंबर की आएगी और पाठ्य पुस्तक जो है आपकी क्षितिज, उसमें से 48 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। कुल मिला के ये 80 मार्क्स हो जाएंगे। अब देखते हैं खंड फर्स्ट में अपठित पद्यांश जो है वो 6 नंबर का आएगा, जो कि आपने पढ़ा नहीं है पहले। और इसी तरीके से रचना वाले पार्ट में निबंध लेखन जो है 8 नंबर का आएगा, पत्र लेखन 4 नंबर का आएगा। और खंड 3 में देखते हैं इसमें व्यवहारिक व्याकरण 14 नंबर की आएगी, जिसके अलग अलग पार्ट दिए हुए हैं। समास 4 नंबर के पूछे जाएंगे, वाक्य शुद्धि 4 नंबर की, मुहावरे 4 नंबर के, लोकोक्तियाँ 2 नंबर की। इस तरीके से खंड 4 के अंदर जो क्षितिज आपकी पाठ्य पुस्तक है उसमें से गद्य भाग से जो है 60 नंबर के पूछे जाएंगे और पद्य भाग से 6 नंबर के ये विकल्प सहित मतलब जो है क्वेश्चन पूछे जाने हैं। और फिर निबंधात्मक प्रश्नों में दो दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे छः छः नंबर के, इस तरह से 12 नंबर हो जाएंगे गद्य और पद्य भाग में से। इस तरह से लघुत्तरात्मक जो है 6 क्वेश्चन पूछे जाने हैं दो दो नंबर के, तो इस तरह से 12 अंक उनके हो जाएंगे। और अति लघुत्तरात्मक में से 4 क्वेश्चन एक एक नंबर के, यानी कि 4 अंक के ये हो जाएंगे। और किन्हीं दो रचनाकारों का परिचय पूछा जाएगा जो 2 नंबर का होगा और दो दो नंबर करके वो 4 नंबर ये हो जाएंगे। इसके बाद सड़क सुरक्षा शिक्षा जो 4 नंबर की पूछी जानी है। और पुस्तक आपको मालूम है ही, आपकी पुस्तक जो है क्षितिज है Hindi वाली, और व्याकरण जो नौवीं से लेकर बारहवीं तक चलती है उसी में से पूछे जाने हैं। तो बच्चों आपको ये पूरी तरह से क्लियर हो गया कि पेपर किस तरह तरीके से आने वाला है। अब हम चलते हैं संशोधित पाठ्यक्रम पर। आपके जो रखा गया है वो भारतेंदु हरिश्चंद्र का है, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न, और इसके अलावा जो है मुंशी प्रेमचंद का ईदगाह, और महावीर प्रसाद द्विवेदी का स्त्री शिक्षा के विरोधी कुर्तकों का खंडन, और 4 नंबर पे मोहन राकेश का आखिरी चट्टान, रामधारी सिंह दिनकर का ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, और छठा सड़क सड़क सुरक्षा शिक्षा। इसी तरीके से काव्यखंड में से सूरदास का ये जो चैप्टर दिए हैं, बुझत श्याम कौन तू गौरी, मधुकर श्याम हमारे चोर, और संदेशनी मधुबन कूप भरे, उधो मन माने की बात, ये सब आने वाले हैं। और तुलसीदास जी वाले में से लक्ष्मण परशुराम संवाद आने वाला है।
तीसरे नंबर पे जयशंकर प्रसाद का प्रभु और चौथे नंबर पे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का अभी न होगा मेरा अंत मातृवंदना और पाँचवें नंबर पे सुभद्रा कुमारी चौहान का झांसी की रानी और छठे नंबर पे नागार्जुन का कल और आज उषा की लाली। ये आपके चैप्टर आने वाले हैं। अब हम देखते हैं व्याकरण में, व्याकरण में अपठित गद्यांश आएगा और इसके अलावा व्यवहारिक व्याकरण में क्रिया, विशेषण, कारक, काव्य, सॉरी काल और वाच्य, ये हमारे आने वाले हैं। अब हटाया गया पार्ट हम देखते हैं। हटाया गया पार्ट जो है हमारी जो पाठ्य पुस्तक है क्षितिज, उसमें से एक तो हटाया गया सेनापति का जो है सेनापति ऋतुवर्णन और देव पायनी नुपुर धार में धाय जहरी जहरी झीनी और कृपाराम खिड़िया, ये इस इनका हटाया गया राजियारा सौठा और ऋतुराज कन्यादान हटाया गया है। अब देखते हैं गद्य गद्य खंड में से क्या हटाया गया है। तो इसमें देखते हैं लक्ष्मी नारायण रंगा का अमर शहीद और राम बख्श का लोक संत दादू दयाल और लोक संत पीपा संकलित जो है आपका ये हटाया गया है और लैंगिक असमानता एवं महिला उत्पीड़न ये भी आपके चैप्टर से फिलहाल हटा दिया गया है। तो अब चलते हैं बच्चों ENGLISH की तरफ। ENGLISH में भी आपका वही सवा तीन घंटे का पेपर होने वाला है जो कि एटी मार्क्स का होगा और सेशनल आपका जो है ट्वेंटी मार्क्स का होगा। इस तरीके से आपके हंड्रेड मार्क्स कंप्लीट होंगे। अब चलते हैं इसके अलग अलग पार्ट की तरफ। हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है रीडिंग वाले पार्ट में से आपके फोर्टीन मार्क्स का आने वाला है, जिसमें जो है पैसेज वगैरह आएंगे आपके। राइटिंग वाला जो पार्ट है जिसमें लेटर राइटिंग और एस राइटिंग या फिर जो है इनफॉर्मल फॉर्मल लेटर, ईमेल या फिर जो है पैराग्राफ, शॉर्ट पैराग्राफ वगैरह जो है, और कंपोजिशन में आपके जो है डायग्राम, पिक्चर, ग्राफ वगैरह, चार्ट वगैरह, टेबल वगैरह, ये सब मिला के आपके जो है फोर्टीन मार्क्स का आने वाला है। ग्रामर वाला पार्ट हम देखते हैं तो ग्रामर वाला टोटल फिफ्टीन मार्क्स का आएगा, जिसमें सभी चीज़ें आ चुकी है आपकी clause, gap filling, sentence completion, sentence reordering, dialogue completion, sentence transformation, और इसके अलावा टेंस वाला पार्ट है, जो एक्टिव और पैसिव वाला पार्ट है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाला पार्ट है, मॉडल वाला पार्ट है, ये सब मिला के मतलब ग्रामर वाला आपका फिफ्टीन मार्क्स का आने वाला है। अब देखते हैं नेक्स्ट जो है टेक्स्ट बुक वाला, और तो टेक्स्ट बुक में हम देखते हैं सबसे पहले आपका जो है गोल्डन रेज। गोल्डन रेज में आपका प्रोज वाला पार्ट जो गद्य वाला जो है वो फोर्टीन मार्क्स का होगा और पोइट्री वाला पोर्शन जो है गोल्डन रेज में वो नाइन मार्क्स का होगा। इस तरह से कुल ट्वेंटी थ्री मार्क्स आपके गोल्डन रेज में से आने वाले हैं। और सप्लीमेंट्री बुक जो है आपकी दूसरी वाली रिसोल्यूशन, उसमें से दस नंबर के यानी टेन मार्क्स के इसमें से पूछे जाने वाले हैं। और सबसे लास्ट में आपका जो है रोड सेफ्टी एजुकेशन है, जिसमें से आपके फोर मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। इस तरह से कंप्लीट एटी मार्क्स हो जाएंगे आपके। और आपकी बुक्स आपको मालूम है ही, सबसे पहली बुक जो टेक्स्ट बुक है वो तो है गोल्डन रेज और सेकंड जो सप्लीमेंट्री बुक है वो है रिसोल्यूशन। अब चलते हैं नेक्स्ट हम डिलीटेड चैप्टर की तरफ। कि डिलीटेड चैप्टर में कौन कौन से हैं। चैप्टर नंबर टू जो था ऑन वायलेंस वो हटा दिया गया है। चैप्टर नंबर फिफ्थ जो था ए हीरो वो हटा दिया गया है। और chapter number seven a lady और और the tiger ये भी आपके चैप्टर जो है सिलेबस से हटा दिया गया है। चैप्टर नंबर इलेवन था The betrayal of faith, ये भी आपके चा-, अ, सिलेबस से हटा दिया गया है। और poem number 4 an elegy on the death of a mad dog, ये भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। तो ये सब जो, अ, आपके सिलेबस से हटाए गए हैं ये गोल्डन रेस से हैं। और सेकंड जो आपकी सप्लीमेंट्री बुक है उसमें से भी आपके कुछ पार्ट हटाए गए हैं, कुछ चैप्टर हटाए गए हैं। जैसे कि थर्ड चैप्टर जो था ग्रोइंग अप पाइंस, ये आपके हटा दिया गया है। फिफ्थ चैप्टर जो था द पर्पल जार, ये भी हटा दिया गया है। सेवन चैप्टर जो था, अ, the man who knew too much, ये भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। और टेंथ चैप्टर जो था हाई महाराजा, ये भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। तो बच्चों ये आपको अब ENGLISH का सिलेबस आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट SCIENCE की तरफ। SCIENCE में बच्चों, अ, वही पेपर वही रहेगा, सवा तीन घंटे का, 80 मार्क्स का होगा, 20 मार्क्स का आपका सेशनल होगा। इस तरह से 100 मार्क्स कंप्लीट होंगे। पहली जो यूनिट थी मानव शरीर एवं क्रियाएं, उसमें से जो पहला अध्याय है भोजन एवं मानव स्वास्थ्य, इसमें 5 नंबर का आने वाला है। इसमें संतुलित असंतुलित भोजन है, मानव स्वास्थ्य, नशीले पदार्थ, खाद्य पदार्थों मिलावट के दुष्प्रभाव। इसके बाद सेकंड वाले में मानव तंत्र है, मा-, जिसमें पाचन तंत्र हुआ, श्वसन एवं श्वसन तंत्र हुआ, रक्त एवं परिसंचरण तंत्र है, उत्सर्जन तंत्र है, जनन तंत्र है, ये सब मिला के आपके 5 नंबर के आने वाले हैं। नेक्स्ट जो है आनुवंशिकी वाला है, जिसमें मेंडलवाद, मेंडलवाद की पुनः खोज, मेंड-, आनुवंशिकी की शब्दावली, मेंडल के वंशागति के नियम और मेंडल के वंशागति के नियमों का महत्व, ये आपके 4 नंबर के आने वाले हैं। इसके बाद हम आगे देखते हैं प्रतिरक्षा एवं रक्त समूह, जिसमें प्रतिजन एवं प्रतिरक्षी, रक्त व रक्त समूह, आर एच कारक, रक्ताधान, रुधिर वर्ग का आनुवंशिक महत्व, रक्तदान एवं देहदान, ये आपके 3 नंबर के आने वाले हैं। इसके बाद हम चलते हैं यूनिट सेकंड की तरफ, जिसमें पदार्थ एवं क्रियाएं हैं। दैनिक जीवन में रसायन, ये जो है इसमें से आप देखिए 9 मार्क्स के आने वाले हैं। इसमें क्या-क्या चैप्टर आने वाले हैं देखिए, अम्ल, क्षार एवं लवण, पीएच स्केल, दैनिक जीवन पीएच का महत्व और दैनिक जीवन में कुछ उपयोगी यौगिक और साबुन एवं अपमार्जक। अब देखते हैं आपके चैप्टर 6 जो है रासायनिक अभिक्रिया एवं उत्प्रेरक, यह है 7 मार्क्स का होगा, जिसमें भौतिकी एवं रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक समीकरण, रासायनिक अभिक्रिया, ऑक्सीकरण, अपचयन, उदासीनीकरण, उत्प्रेरक, ये आपके सिलेबस में आने वाले हैं। 7 नंबर का जो आपका, अ, चैप्टर था वो हटा दिया गया है। 8 नंबर का चैप्टर कंप्लीटली हटा दिया गया है। और, अ, थर्ड यूनिट में हम देखते हैं भौतिकी परिघटनाएं, जिसमें, अ, जो 9 नंबर का चैप्टर था प्रकाश वाला, प्रकाश वाले में आपके जो है 8 मार्क्स के आएंगे, अ, क्वेश्चन। और इनमें देखिए कौन-कौन से आने वाले हैं, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश परावर्तन के नियम, गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पणों से प्रतिबिंबों का निर्माण, दर्पण सूत्र, आवर्धनता और अपवर्तन, गोलीय लेंस से अपवर्तन, लेंस से प्रतिबिंब निर्माण और लेंस की क्षमता। अब नेक्स्ट जो है आपका अध्याय नंबर 10 वो हटा दिया गया है। और अध्याय नंबर 11 में देखिए कार्य ऊर्जा एवं शक्ति, ये 7 नंबर का आएगा। इसमें कार्य शक्ति और विद्युत शक्ति आपके आने वाले हैं। इकाई, अ, 4 यानी कि यूनिट फोर्थ में आपके प्राकृतिक संसाधन हैं, जिसमें से आपका अध्याय नंबर 12 जो है प्रमुख प्राकृ-, प्राकृतिक संसाधन, जिसमें आपकी 6 मार्क्स के आने वाले हैं। प्राकृतिक संसाधनों का तात्पर्य, प्राकृतिक संसाधनों के प्रकार, प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, वन्य जीव संरक्षण, कोयला एवं पेट्रोलियम का संरक्षण, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण में जन भागीदारी।
इसके बाद जो तेरहवां आपका जो चैप्टर था वो हटा दिया गया है। उसके बाद चौदहवें चैप्टर में पादपों एवं जंतुओं के आर्थिक महत्व, ये आपका छः नंबर का आने वाला है, जिसमें जो है पादपों के आर्थिक महत्व, जंतुओं के आर्थिक महत्व हैं। और इकाई पाँच यानी कि यूनिट फिफ्थ में आपके पृथ्वी एवं अंतरिक्ष जो है बारह मार्क्स के आने वाले हैं। अब उसमें अलग अलग जो चैप्टर है जैसे पंद्रह, सोलह, सत्रह, तो सोलह सत्रह तो आपके हटा ही दिया गया है, सिर्फ पंद्रह में से ही आपके छः मार्क्स के आएंगे और उसके बाद जो है अट्ठारह में से छः मार्क्स के आएंगे। तो पंद्रह में से जो आएंगे उनमें पृथ्वी की उत्पत्ति और विकास, पृथ्वी की संरचना और पृथ्वी के ऊर्जा तंत्र। और इसके बाद अट्ठारह वाले में से आपके भारतीय वैज्ञानिक जीवन परिचय उपलब्धियाँ, जिसमें Sushruta, Charak, C V Raman, doctor Homi Jehangir Bhabha, Prafulla Chandra Ray, doctor Panchanan Maheshwari, doctor Salim Ali, doctor A P J Abdul Kalam. अब देखते हैं नेक्स्ट यूनिट नंबर सिक्स पर्यावरण। ये जो है आपका एट मार्क्स का होगा, जिसमें अध्याय है आपका नाइनटीन्थ यानी उन्नीसवां अध्याय, जो जैव विविधता एवं इसके, इसका संरक्षण से संबंधित है। इसमें जैव, जैव विविधता के स्तर, वैश्विक जैव विविधता, भारत की जैव विविधता, जैव विविधता के तप्त स्थल, जैव विविधता का महत्व, जैव विविधता पर संकट, जैव विविधता का संरक्षण। तो बच्चों आपको क्लियर हो गया कि SCIENCE में आपके क्या आने वाला है। अब चलते हैं नेक्स्ट, हम SCIENCE में जो पार्ट हटाए गए हैं उनकी, उनको एक नज़र से देख लेते हैं कि आपके जो पार्ट हटाए गए उसमें मानव शरीर एवं क्रियाएं और सेकंड जो है मानव तंत्र, तंत्रिका, अंतःस्रावी तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र, ये हटा दिए गए आपके। पदार्थ एवं क्रियाएं और सेवन नंबर पे परमाणु सिद्धांत एवं तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण व गुणधर्म, जिसमें आपका था डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, थॉमसन का परमाणु परमाणु मॉडल, रदरफोर्ड का स्वर्ण पत्र प्रयोग, नील्स बोर की परिकल्पना, परि-, वर्गीकरण की आवश्यकता, वर्गीकरण, मेंडेलीफ की आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी, गुणों में आवर्तिता, संयोजकता, परमाणु आकार, धात्विक एवं अधात्विक गुण, ये सब आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं। पदार्थ एवं क्रियाओं में देखते हैं कार्बन एवं इसके यौगिक और कार्बन एवं यौगिक में देखते हैं। देखिए कार्बन परमाणु की विशेषताएं, हाइड्रोकार्बन एवं इसका वर्गीकरण, कार्बन यौगिकों का की नाम पद्धति, कार्बन के अपर रूप और दैनिक जीवन में उपयोगी कुछ महत्वपूर्ण कार्बनिक यौगिक। और तीन नंबर पे जो आपका था भौतिक परिघटना, ये हटा दिया गया है। और अब देखते हैं इधर प्रकाश वाले में से आपके नेत्र दृष्टि दोष एवं उनका निराकरण, ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। भौतिक परिघटनाएं जिसमें दे, देखेंगे हम भौतिक परिघटनाओं में विद्युत धारा वाला, विद्युत धारा का ये देखिए विद्युत धारा, विद्युत धारा का मात्रक, विभव विभवांतर और विद्युत परिपथ में उपयोगी उपकरण के प्रचलित संकेत, ओम का नियम, प्रतिरोध, प्रतिरोधकता, प्रतिरोधों का संयोजन, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, चुंबकीय क्षेत्र और क्षेत्र रेखाएं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, विद्युत धारा जनित्र, ये सब आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं। कार्य ऊर्जा और शक्ति में से ऊर्जा, ऊर्जा के प्रकार, यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, ऊर्जा का संरक्षण, ऊर्जा का क्षय, और ऊर्जा क्षय को कम करने के उपाय, ये आपके सिलेबस से हटा दिए गए। नेक्स्ट देखते हैं प्राकृतिक संसाधन और पृथ्वी की, पृथ्वी एवं अंतरिक्ष। तो प्राकृतिक संसाधन में अपशिष्ट तेरहवां नंबर का जो अध्याय है, अपशिष्ट एवं इसका प्रबंधन, अपशिष्ट, अपशिष्ट के प्रकार, अपशिष्ट के स्रोत, अपशिष्ट से होने वाले नुकसान और अपशिष्ट प्रबंधन। इसी तरीके से ब्रह्मांड एवं जीव विकास में ब्रह्मांड की उत्पत्ति, भारतीय अवधारणा, सिद्धांत, जीवाश्म उत्पत्ति व प्रकार, जैव विकास, जाति उद्भव, जाति व्रत, ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया। अब देखते हैं नेक्स्ट, पृथ्वी एवं अंतरिक्ष में पृथ्वी के बाहर जीवन की खोज, सत्रह नंबर का अध्याय, जिसमें सत्रह पॉइंट एक पृथ्वी की अंतरिक्ष में स्थिति, अंतरिक्ष में जीवन की संभावनाएं, प्रमुख अंतरिक्ष अभियान, अंतरिक्ष में भारत, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन, ये आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं सड़क सुरक्षा। सड़क सुरक्षा में ट्वेंटी नंबर का आपका जो लेसन था वो पूरा का पूरा आपके हटा दिया गया है। चलिए अब देखते हैं कि SST में हमारा सिलेबस किस तरह रहेगा। तो यही सवा तीन घंटे का पेपर होने वाला है और एटी मार्क्स का होगा, बीस मार्क्स का सत्रांक होगा। इस तरह से टोटल हंड्रेड मार्क्स होंगे। तो चैप्टर नंबर फर्स्ट जो था स्वर्णिम भारत, प्रारंभ से लेके बारह सौ छः ईस्वी तक, जिसमें मौर्य वंश पतन, मौर्य प्रशासन, सैन्य व्यवस्था, न्याय व्यवस्था और गुप्त साम्राज्य, गुप्त वंश की सांस्कृतिक उपलब्धियां, गुप्तकालीन समाज और वर्ध वर्धन वंश, ये सब मिला के आपके पाँच नंबर के आने वाले हैं। दूसरा संघर्षकालीन भारत, जो कि बारह सौ छः ईस्वी से सत्रह सत्तावन ईस्वी तक है, इसमें छः मार्क्स के आने वाले हैं, जिसमें दिल्ली सल्तनत है, खिलजी वंश है, तुगलक शासन है, सैयद वंश, लोधी वंश, सल्तनतकालीन प्रशासन और फिर इसके बाद मुगलकालीन भारत आ जाता है, जिसमें कि हुमायूं, सूर साम्राज्य, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और उसके बाद मुगलकालीन प्रशासन आ गया, जिसमें सत्ता के साथ प्रतिरोध एवं सहयोग, राजस्थान के संदर्भ में हमीद देव चौहान और राव शेखा, महाराणा प्रताप, राव चंद्रसेन, राय सिंह, सवाई जय सिंह, अमर सिंह राठौड़। फिर नेक्स्ट है मराठों का इतिहास, जिसमें शिवाजी, तानाजी राव और मालुसरे। नेक्स्ट जो है अध्याय आपका अंग्रेजी साम्राज्य का प्रतिकार एवं संघर्ष, जिसमें सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक स्वतंत्रता की चेतना, अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संघर्ष, ये सब मिला के आपके सात नंबर के होंगे। जनजातीय आंदोलन है, राजनीतिक आंदोलन है, राजनीतिक आंदोलन जो है एक तो अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, और इसके बाद राजस्थान के जनजातीय किसान एवं प्रजामंडल आंदोलन, ये सब जो है सात नंबर के आने वाले हैं। विश्व इतिहास आएगा, जिसमें औद्योगिक क्रांति आपके आएगा, जो कि दो मार्क्स का होगा। और इसके बाद लोकतंत्र में अर्थ विशेषताएं, लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थितियां, लोकतंत्र का आलोचनात्मक परीक्षण जो है ये आपका पाँच नंबर का आएगा। नेक्स्ट जो है अध्याय नंबर छः, जिसमें केंद्र सरकार, केंद्र सरकार का अर्थ अंग व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, भारत की संसद, लोकसभा, राज्यसभा, कार्य प्रणाली एवं शक्तियाँ, कार्यपालिका, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विपक्ष की भूमिका, न्यायपालिका, न्यायाधीशों की योग्यता, ये सब आपके मिला के सेवन मार्क्स के आने वाले हैं। अब देखते हैं राज्य सरकार के अध्याय नंबर सात जो है राज्य सरकार विधानमंडल और विधायिका से संबंधित, ये आठ मार्क्स के होंगे, जिसमें विधानमंडल है, विधानसभा गठन, कार्य शक्तियाँ और विधान परिषद गठन, कार्य कार्य एवं शक्तियाँ और कार्यपालिका लेंगे, कार्यपालिका गठन, कार्य अधिकार, शक्तियाँ, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, उच्च न्यायपालिका, न्यायपालिका, न्यायाधीशों की योग्यता और नियुक्तियाँ। अब देखते हैं भूगोल वाला पार्ट। भूगोल वाले पार्ट में चैप्टर नंबर एट जो था जल संसाधन, जिसमें बहुउद्देशीय योजनाएं और जल संरक्षण, जल प्रबंधन, जल स्वावलंबन, ये सब मिला के आपके दो नंबर के आने वाले हैं। और अध्याय नंबर नौ जो है भारतीय कृषि, ये तीन नंबर का आएगा, भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसलें इसमें आएंगी। और अध्याय नंबर दस जो है खनिज और ऊर्जा संसाधन, जो कि पाँच नंबर का आने वाला है, जिसमें कि भारत में प्रमुख खनिज पेटियां एवं खनिज ऊर्जा, खनिज कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ, परमाणु ऊर्जा, खनिज और तीसरे नंबर पर राजस्थान में खनिज ये आने वाले हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं अध्याय ग्यारह विनिर्माण उद्योग, राजस्थान में औद्योगिकरण, राजस्थान के प्रमुख उद्योग, औद्योगिक प्रदूषण, ये आपके चार नंबर के आने वाले हैं। मानव संसाधन, मानव संसाधन में हम देखेंगे कि चार नंबर का ये आने वाला है, जिसमें जनसंख्या है, जनसंख्या का आकार है, वितरण, जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या वृद्धि के कारण जनसंख्या घनत्व, भारत की जनसंख्या की विशेषताएं, साक्षरता दर, लिंगानुपात, ये सब आपके आएगा। नेक्स्ट देखते हैं अध्याय नंबर तेरह हटाया गया है आपके, और चौदह नंबर का जो है आर्थिक अवधारणा एवं नियोजन में आपका तीन नंबर का आने वाला है, जिसमें आर्थिक विकास भारत में आर्थिक नियोजन ये आपके आने वाला है। और अध्याय नंबर पंद्रह में भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताएं एवं नवीन प्रवृत्तियां, इसमें जो है आर्थिक सुधार, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, स्वदेशी की अवधारणा एवं कौशल विकास। इसी तरीके से अध्याय नंबर सोलह भारतीय अर्थव्यवस्था के समक्ष चुनौतियां, जिसमें निर्धनता, बेरोजगारी, इनके कारण एवं निवारण के उपाय, ये सब आपके आने वाले हैं। अध्याय नंबर सत्रह में देखिए वो जो आपके अध्याय नंबर सत्रह था ये पूरी तरह से हटा दिया गया है। और अध्याय नंबर अट्ठारह जो है उपभोक्ता विधिक जागरूकता एवं सूचना का अधिकार, ये पाँच नंबर का आने वाला है, जिसमें इसका अर्थ आएगा उपभोक्ता शोषण के कारण आएंगे, प्रकार, उपभोक्ता के अधिकार और कर्तव्य, उपभोक्ता विवाद निवारण के लिए किए गए उपाय, राजस्थान के विशेष संदर्भ में और विविध जागरूकता एवं सूचना का अधिकार। अध्याय नंबर उन्नीस है सड़क सुरक्षा शिक्षा, जो कि आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। और अध्याय नंबर बीस जो है स्वच्छता एवं ठोस कचरा प्रबंधन, ये आपके सिलेबस से हटा सिलेबस में आएगा दो नंबर का। इस तरह के सब देखते हैं हम जो पार्ट आपके हटाए गए हैं वो कौन कौन से हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि इतिहास वाले पार्ट में स्वर्णिम भारत में महाजनपद काल, राजस्थान के प्रमुख जनपद और शुंग वंश, सातवाहन वंश, पाल वंश, राष्ट्रकूट वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश, चोल वंश, पल्लव वंश, चालुक्य वंश, बाह्य आक्रमण एवं आत्मसातीकरण, शक हूण एवं कुवाण वंश, ये सब आपके हटा दिए गए हैं। नेक्स्ट जो है संघर्षकालीन भारत, जिसमें विजयनगर एवं बहमनी साम्राज्य, सिख धर्म का प्रादुर्भाव एवं विकास, ये भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। नेक्स्ट जो है थर्ड, अंग्रेजी साम्राज्य का प्रतिकार एवं संघर्ष, तो अंग्रेजों का मराठा एवं मैसूर से संघर्ष, अंग्रेजों का पंजाब के साथ संघर्ष, क्रांतिकारी संगठनों का स्वतंत्रता संघर्ष में योगदान, महाराष्ट्र में क्रांतिकारी आंदोलन, चाणेकर बंधु, श्यामजी कृष्ण वर्मा, वी डी सावरकर, बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन और चौथा किसान आंदोलन, ये सब आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम विश्व का इतिहास में यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, राष्ट्र यूरोप में राष्ट्रवाद के कारण, जर्मनी और इटली का एकीकरण, ये भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। अब देखते हैं सेकंड पार्ट जो पॉलिटिकल SCIENCE से रिलेटेड था, राजनीति शास्त्र या राजनीति विज्ञान से संबंधित जो पार्ट है, उसमें लोकतंत्र वाला जो है उसमें परिभाषाएं हटा दी, कार्यप्रणाली हटा दी, लोकतंत्र की अवधारणा और सिद्धांत भी हटा दिया है। केंद्र सरकार वाले में आपकी कार्यपालिका, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद का गठन, उसके कार्य अधिकार और शक्तियां, न्यायपालिका, सर्वोच्च न्यायालय का गठन और क्षेत्राधिकार हटा दिया है। और सेवन नंबर का जो था उसमें आप देखेंगे राज्य सरकार से संबंधित था, जिसमें राजस्थान विधान परिषद के गठन की प्रक्रिया और वर्तमान स्थिति को सिलेबस से हटा दिया गया है। अब देखते हैं भूगोल वाले में क्या आपके सिलेबस से हटाया गया है। तो भूगोल वाले पार्ट में अध्याय नंबर नौ में भारतीय कृषि वाले में हम देखेंगे कि भारत की प्रमुख दलहन फसलें, दालें जो थी वो हटा दी गई हैं और भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान भी हटा दिया गया है। इसी तरीके से दसवें अध्याय में खनिज एवं ऊर्जा संसाधन वाला चैप्टर था, इसमें खनिज व ऊर्जा के संसाधन, भारत के प्रमुख खनिज लौह, अयस्क, तांबा, बॉक्साइट, सीसा, जस्ता व अभ्रक हटा दिया गया। इसके बाद हम इलेवंथ नंबर का देखते हैं विनिर्माण उद्योग, जिसमें तो भारत में आधुनिक उद्योगों का प्रारंभ, लौह इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, सीमेंट उद्योग, कागज उद्योग, ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। इसके बाद हम देखते हैं ट्वेल्थ नंबर पे मानव संसाधन। मानव संसाधन में भारत की जनसंख्या की विशेषताएं जो थी उसमें नगरीकरण, जनसंख्या समस्या, जनसंख्या नीति, राजस्थान की जनसंख्या नीति, ये सब आपके सिलेबस से अभी फिलहाल हटा दिया गया है। इसके बाद जो तेरह नंबर का चैप्टर था परिवहन एवं संचार, इसमें पूरा का पूरा लेसन जो है आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है, रिमूव कर दिया गया है। और फिर हम लेते हैं अर्थशास्त्र की तरफ। अर्थशास्त्र को तो अर्थशास्त्र में हम देखेंगे कि चौदह नंबर का जो था आर्थिक अवधारणा एवं नियोजन, जिसमें अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, राष्ट्रीय आय व सामान्य राष्ट्रीय आय का सामान्य परिचय, आर्थिक वृद्धि, ये वाला जो चैप्टर था, आप ये जो टॉपिक है आपके हटा दिए गए हैं। और फिर उसके बाद देखेंगे हम पंद्रह नंबर का चैप्टर जो है भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताएं एवं नवीन प्रवृत्तियां, जिसमें अविकसित अर्थव्यवस्था के रूप में और विकासशील अर्थव्यवस्था, ये दोनों आपके चैप्टर से आपके जो सिलेबस से हटा दिए गए हैं। इसी इसी तरीके से सोलह नंबर चैप्टर में देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था के समक्ष चुनौतियां, जिसमें मूल्य और वृद्धि आपके हटा मूल्य वृद्धि जो था आपके टॉपिक को हटा दिया गया। इस तरीके से देखेंगे सत्रह नंबर का जो चैप्टर था उसमें मुद्रा एवं वित्तीय संस्थाएं थी, तो ये पूरा अध्याय जो है आपके सिलेबस से अभी फिलहाल हटा दिया गया है। चलिए देखते हैं गणित के सिलेबस को। तो गणित में जो है आपका वैदिक गणित वाला जो पार्ट था उसमें वैदिक पद्धति द्वारा सरल समीकरण के हल, इसको हटा दिया गया है। संख्या पद्धति में वास्तविक संख्याएं जिसमें संपूर्ण इकाई हटा दी गई है। अब नेक्स्ट देखते हैं बीजगणित। बीजगणित में बहुपद वाला देखते हैं। बहुपद वाले में वास्तविक गुणांकों वाले बहुपद पर भाग, एल्गोरिथम पर लघुत्तम कथन तथा सामान्य प्रश्न बीजीय व्यंजनों एवं लघुत्तम समावर्तक एलसीएम तथा महत्तम समावर्तक एचसीएम हटा दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं वह दो चरों वाली रेखीय समीकरण असमिकाएं, इसमें जो है दो चरों वाली रैखिक समीकाएं हटा दी गई है। इसके बाद समांतर श्रेणी यानी पदों के योग मानक परिणाम को निकालने की विधि। और इसके बाद देखते हैं त्रिकोणमिति, त्रिकोणमितीय अनुपात, त्रिकोणमितीय अनुपातों में संबंध हटा दिया गया है। त्रिकोणमितीय सर्व समीकाओं में पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात भी हटा दिए गए हैं। निर्देशांक ज्यामिति में आंतरिक विभाजन सूत्र त्रिभुज का क्षेत्रफल हटा दिया है। ज्यामिति में देखेंगे बिंदु एवं समांगी रेखाओं में त्रिभुज के संगाम संगामी बिंदु, परिकेंद्र, अंतःकेंद्र, लंब केंद्र हटा दिए। समरूप त्रिभुज में दो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल, समरूप की अवधारणा से बोधायन प्रमेय का सत्यापन, बोधायन प्रमेय पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण परिणाम ये आपके सिलेबस से हटा दिए गए। वृत्त में देखेंगे कि चक्रीय चतुर्भुज वृत्त की वृत्त की स्पर्श से संबंधित प्रमेय, जीवा एवं एकांत वृत्त खंड के कोण। और इसी तरीके से द में देखेंगे ज्यामिति दो वृत्तों की उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की रचना, त्रिभुज व अंतर्गत एवं परिमेय वृत्त की रचना, ये आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं। इसी तरीके से सेवंथ नंबर पर हम देखेंगे क्षेत्रमिति, जिसमें समतलीय आकृतियों का क्षेत्रफल के अंदर देखेंगे वृत्तखंड एवं त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल हटा दिया है।
ब में हम देखेंगे कि पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन में शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन एक प्रकार के ठोस को दूसरे में बदलना, ये भी आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। एट नंबर पर हम देखेंगे सांख्यिकी एवं प्रायिकता, जिसमें सांख्यिकी में बहुलक हटा दिया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार हमारे कितने अंक के क्या चीज़ें आने वाली हैं। तो वैदिक गणित पाँच अंक का रहेगा, बीजगणित तेरह अंक का, त्रिकोणमिति बारह अंक का, निर्देशांक ज्यामिति छः अंक की और ज्यामिति बीस अंक की, क्षेत्रमिति दस अंक की, सांख्यिकी तथा प्रायिकता जो है दस अंक की और सड़क सुरक्षा शिक्षा चार अंक की। कुल मिला के एटी मार्क्स के ये हमारे आने वाले हैं, जिसमें वैदिक गणित का पार्ट पाँच नंबर का रहेगा, बीजगणित जो है वो तेरह नंबर की रहेगी और त्रिकोणमिति बारह नंबर की रहेगी, निर्देशांक ज्यामिति छः नंबर की, ज्यामिति बीस नंबर की जिसको ज्यामेट्री कहते हैं, और क्षेत्रमिति दस नंबर की और सांख्यिकी तथा प्रायिकता दस नंबर की, सड़क सुरक्षा शिक्षा चार नंबर की रहेगी। चलिए बच्चों, आप चलते हैं Sanskrit के पाठ्यक्रम की तरफ। Sanskrit के पाठ्यक्रम में भी वही सवा तीन घंटे का पेपर होगा और वही एटी मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाने हैं। तो इसमें जो है पठिता पठितावबोधनम जो है सत्ताईस नंबर के आने हैं, अपठितावबोधनम दस नंबर के, व्याकरणम जो है पच्चीस नंबर की और रचनात्मक कार्यम अट्ठारह नंबर के, कुल अस्सी नंबर के इस तरह से हमारे ये पेपर आने वाला है। और इकाई यूनिट जो देख रहे हैं हम उसमें पठितावबोधनम में देखते हैं सबसे पहले तृतीय पाठ स्वराष्ट्र गौरवम, यानी पठितावबोधम में सत्ताईस मार्क्स के होंगे। उसमें कौन कौन से होंगे? तृतीय पाठ, चतुर्थ पाठ, षष्ठ पाठ, अष्टम पाठ, दसम पाठ, एकादश पाठ, द्वादश पाठ, त्रयोदश पाठ, पंचदश पाठ। नेक्स्ट देखते हैं अपठितावबोधम में दस नंबर का होगा, जिसमें शीर्षक प्रदानम, Sanskrit माध्यमेन प्रश्नोत्तर प्राणी और तीसरा अनुच्छेद धारित भाषिक कार्यम चार नंबर का, वाक्येषु कृतक्रिया पदचयनम और कृतक्रियान्विति, विशेषण विशेष्यान्विति, ये सब आपके आने वाले हैं। तो ये टोटल अपठितावबोधम में आपके दस मार्क्स के आने वाले हैं। नेक्स्ट देखते हैं व्याकरणम। व्याकरणम में संधि, विसर्ग संधि, विसर्गस्य उत्व रूपत्व लोपः विसर्ग स्थाने स स स, ये चार नंबर के रहेंगे। समास है जिसमें अवयवी भाव, वाक्येषु समस्त पदाना विग्रह विग्रह पदाना च समास है। तीन नंबर के कारकानी उपपद विभक्तिना प्रयोगा तेषा सामान्य नियमाना परिचयश्च, ये तीन नंबर। प्रत्यया जिसमें कृदंता शत सानच चार नंबर, जिसमें तदिता मतुप इन ठक, ये भी चार नंबर के हैं। और अव्यय अव्यय पदानी पाठ्यपुस्तके कथायाम अनुच्छेदे संवादे पद्ये व अव्ययाना प्रयोग तीन नंबर के, जिसमें अपि इति ईव उच्चे कदा कुत नूनम यत अत्र कुत्र इदानीम संप्रति आधुना वही, ये तीन नंबर के। ये टोटल मिलाकर आपके पच्चीस नंबर के हैं, जिसमें वाक्य परिवर्तनम लट लकारे ये तीन नंबर के, समय लेखनम जिसमें घटिका चित्र सहायन अकाना स्थानीय शब्द ये दो नंबर, अशुद्धि संशोधनम वाक्येषु लिंग विभक्ति वचन पुरुष लकाराधारितम अशुद्धि संशोधनम तीन नंबर के, रचनात्मक कार्य में अठारह नंबर के होंगे, जिसमें कंपी विषय स्वीकृति प्रार्थना पत्र आत्मीय आत्मीय जनान प्रति अनौपचारिक पत्रम छः नंबर का होगा, संकेताधिरारित संवाद लेखनम छः नंबर, अनुवादक कार्यम Hindi भाषाया दस वाक्येषु षड वाक्याना Sanskrit भाषया अनुवाद छः नंबर का होगा। इस तरीके से आपके ये Sanskrit का सिलेबस रहेगा। हटाया गया भाग देखिए आप, पठिता बोधन में प्रथम पाठ, द्वितीय पाठ, पंचम पाठ, षष्ठम पाठ, सप्तम पाठ, नवम पाठ और चतुर्दश पाठ आपका हटा दिया गया है। और इसी तरीके से अपठिता बोधन में से छठा संज्ञा स्थानीय सर्वनाम प्रयोग एवं सर्वनाथ स्थानीय संज्ञा प्रयोग और पांचवा पर्याय पद विलोम पद व अनुसृत्य अनुच्छेदे तत्समानस्य अन्वेषणम। और इसके बाद व्याकरण में देखो स्वर संधि, व्यंजन संधि, समास प्रत्यय, अव्यय पदानी और रचनात्मक कार्य में चित्राधारित वर्णम, कथाक्रमस्य संयोजनम और कथानाम कृत रहितानाम षड्वाक्यनाम क्रम पूर्वक संयोजनम, ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। अब चलते हैं हम उर्दू के सिलेबस की तरफ। तो उर्दू के सिलेबस में हम देखेंगे कि इसमें अपठित गद्यांश आठ नंबर का आएगा, रचना, मजमून, निगारी, अर्जी नवीसी, खतूत नवीसी, ये सोलह नंबर के आएंगे। व्यवहारिक व्याकरण जिसको कवायद कहते हैं ये सोलह नंबर की आएगी। पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू नसर नज्म ये चालीस नंबर के आने हैं। इस तरीके से पूरे एटी मार्क्स का पेपर होगा जो सवा तीन घंटे का होगा। इसमें अपठित गद्यांश जो है गैरदर्शी इक्तिबास का मतलब और उस पर मुबनी सवालात ये आठ नंबर के पूछे जाने हैं। रचना वाला जो पार्ट है उसमें मजमून है और इसके अलावा अर्जी व खतूत नवीसी है जो कि सोलह नंबर के होंगे। व्यवहारिक व्याकरण जो कवायद है उसमें आपका सोलह मार्क्स का होगा, जिसमें फ़ैल फ़ाइल मफूल बेसे किसी दो की तारीफ मैं मिसाल होगी, मुहावरे और कहावतें कोई दो होंगी, मुतरादिफ और मुतज़ाद अल्फाज होंगे, रमूज़ अवकाफ ख़त्मा कौमा वावेन कौसैन वगैरह दो नंबर के होंगे। इकाई नंबर चार में है पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू जो कि चालीस मार्क्स का आपका पूछा जाएगा, उसमें से गद्य हिस्सा बीस का होगा, पद्य हिस्सा भी बीस का होगा। अभी आप देख रहे हैं निसाब में शामिल असबाब में से दो इक़्तिबास दे दिए जाएंगे, जिसमें से किसी एक की मैं सयाक बयाक की तशरीह करनी होगी, वो पाँच नंबर की होगी। निसाबी किताब में से पाँच मुख्तसर सवालात पाँच में से सात में से पाँच करने होंगे, वो आपके दस नंबर के होंगे और एक तफसीली सवाल दो में से एक करना होगा, वो पाँच नंबर का होगा। पद्य भाग में से निसाब में शामिल किसी एक नज़्म का खुलासा आपको करना है जो कि चार नंबर का होगा और निसाब में शामिल मंजुमात में से मुख्तसर सवालात जो है चार में से तीन वो छः नंबर के होंगे। निसाब में शामिल गज़लियात के अशार का मतलब शायर के हवाले के साथ चार में से कोई दो करने होंगे, वो पाँच नंबर के होंगे। और इस तरीके से निसाब में शामिल शायरी असनाफ नज़्म गज़ल में से किसी एक की तारीफ़ होगी जो कि पाँच नंबर की होगी। इस तरीके से आपका ये उर्दू का सिलेबस रहेगा। तो बच्चों अब हम चेक कर लेते हैं कि उर्दू में क्या हमारे सिलेबस से हटाया गया पार्ट है। तो पहला जो पहला जो आपका चैप्टर था अपनी मदद आप सर सैयद अहमद खान का लिखा हुआ ये हटा दिया गया। छठे नंबर का जो चैप्टर था बेगम हज़रत महल डॉक्टर मोइनुद्दीन शाहीन का लिखा हुआ ये भी हटा दिया गया है। और इसी तरीके से नब्बे नंबर का हुब्बुल वतनी और दसवें नंबर का किस्सा मियाँ आइटम का ये हटा दिया गया है। और हिस्सा नज़्म में से हम देखते हैं कि जो चंद असनाफ सुकून थे उनमें मरसिया और मसनवी जो था वो हटा दिया गया। इसके बाद थर्ड नंबर का जो नात शरीफ वाला बहजाद लखनवी का था वो हटा दिया गया। सात नंबर का कमज़ोर की मदद हफीज़ जालंधरी का वो हटा दिया गया। नौवें नंबर का तालीमी नुस्वा खुदादाद खां माइनस का हटा दिया गया। दसवें नंबर का जश्न आज़ादी मखमूर दहलवी का आपके सिलेबस से हटा दिया गया। ग्यारहवें नंबर का हमारा राजस्थान प्रेम शंकर श्रीवास्तव का आपके सिलेबस से हटा दिया गया। और ट्वेल्थ नंबर पर था आपका गज़लियात। गज़ल में से आपकी जो है मीर तकी मीर और मिर्ज़ा गालिब की गज़लें थी, दोनों की दो दो गज़लें थी, मगर अभी हाल में सिर्फ एक एक गज़ल रखी गई है, एक एक गज़ल को सिलेबस से हटा दिया गया है। तो मीर तकी मीर की फ़कीराना आए सदा कर चले, इसको सिलेबस से फ़िलहाल हटा दिया गया है। और इसी तरीके से मिर्ज़ा गालिब की बस की दुश्वार है हर काम का आसान होना, ये भी आपके सिलेबस से फ़िलहाल हटा दिया गया है। तो ये वीडियो हम आपकी जानकारी के लिए लेकर आए हैं और आगे भी एग्ज़ाम से संबंधित आपको अपडेट्स देते रहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें और कमेंट करें और इसके अलावा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि जिन्हें मालूम नहीं है उन्हें भी पता हो सके कि उनके सिलेबस में क्या संशोधन हुआ है।